करोना महमारी के बढ़ते संकर्मन के खत्रे से बचने के लिए स्टेट बेंकर्ज एंड कॉमर्स एशोशेशन के द्वारा पूरे हिमाचल परदेश में बेंकिंग सेक्टर से जुड़े कामकाज में पूरी सावधानी बरतने और बेंकिंग कारे समय में कटवती की गई है इसी के चलते हमिरपुर्जिला के अगरणिया पंजाब नेशनल बेंक सहीत अन्य बेंक शाखाओं में पूरी तरहते एहतियात बरती जा रही है पी एन बी सरकल हेड विनीश चावला ने बताया कि कोविड के खत्रे के चलते स्टेट बेंकर्ज एंड कॉमर्स एसोशेशन के आवान के बाद पी एन बी की सभी शाखाओं में करमचारियों कियो शिफ्ट पर बुलाया जा रहा है तो बेंकिंग टाइमिंग भी दो बज़ करमचारियों को मास्क के साथ काम करने और बेंक में परवेश करने वाले को सैनिटाइज करने के साथ मास्क अनिवारे किया गया है उन्हें बताया कि अगर किसी बेंक शाखा में कोई करमचारी पॉजिटिव आता है तो शाखा को पूरी तरह से सैनिटाइज करने के साथ प्रामी अर्टालिक गेंटे के लिए बंद किया जाता है जिस दौरान काम करने वाले करमचारी को करोना टेस्ट करवाया जाता है। उसमें गाइड्लाइन्स इशू की है कि बैंक में अभी कुछ दिन के लिए बेसिक सर्विसिजी प्रोवाइड कराई गया है जिसमें जमा कराना पैसे खाते से निकालना और रेमिटेंस अभी यही है और बैंकिंग आर्स भी थोड़े से कम करके पब्लिक डिलिंग अभी दस स से दो तक कर दी है साथ ही यह भी हमें बोला गया है कि कोशिश करें हम स्टाफ को रोटेशन से बुलाएं 50% तक का ही हम एक बार में प्रेजन्स करें स्टाफ को तो सारे बैंक इंक्लूडिन पंजाब नेशनल बैंक इन गाइड्लाइन्स का फालन कर रहा है शाखाओं में प कि इंवीडेटली एक बार हम ब्रांच को बंद कर देते हैं उसकी पूरी सानिटाइजेशन होता है ब्रांच का साथ में अगर एटी हैना तो उसका भी सारे स्टाफ का टेस्ट होता है खिर अगर उस शाखा के सारे करमचारी मानलो पोजिटिव आ जाते हैं तो हम किसी दूस कि इंशरी शाखा से मीनियों स्टाफ डेपलोई करके कोशिश करते हैं कि दो दिन बाद जो ऑपरेशन्स है ब्रांच के वो सुचारू रूप से चलते हैं